जितने हमारे पीछे वाले टॉपिक्स से प्रॉसेस अकाउंट के अंदर और जो बच्चे नए अंड्रोल होएं आज वाला टॉपिक्स समझ में नहीं आएगा उनको स्टार्टिंग से करना पड़ेगा पीछे के सारे टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है ऐसा नहीं है लेकिन अब आप बोलोगे ना अच्छे में से भी बहुत अच्छा सेम इंपॉर्टेंट में से भी बहुत इंपॉर्टेंट तो वो ये है हमारा ये हमारे एक्जाम में पूछा जाता है ओनर्स में तो 100% आता है ल झाल झाल वाइस चेक करी आ रही है वाइस बहुत दुखी कड रहा है ये माइक में जो चलिए नाव क्लियर है बता दीजिए फटा फट अब क्लियर है वोईस चलिए प्रोसेस अकाउंट हम पहले थोड़ा सा याद कर लें के भईया हमने सीखा गया था और बहुत सिंपल टॉपिक है लेकिन बच्चों के लिए बड़ा सरदर्द बन जाता है क्योंकि वो ना इसको समझ के नहीं करते ये रहा हमारा प्रोसेस अकाउंट सर अभी प्रोसेस अकाउंटी बनाना पड़ेगा जी हाँ अभी भी ना हमें प्रोसेस अकाउंटी बनाना पड़ेगा ये हमारा प्रोसेस अकाउंट है अब इस प्रॉसेस अकाउंटिक के अंदर क्या होता था हमारा ओपनिंग स्टॉक भी होता था मटीरियल भी होता था और लेवर भी होता था और ओवर हेड भी होता था ठीक है जो भी X, Y, Z यूनिट आ गया 500 यूनिट आ गया और मान लेते हैं 5000 रुपए का आ गया और इसी के हिसाब से हमारा सारा सारा ये चलता था इसके बाद देखा जाए बाई साइड में तो बाई साइड में क्या था था हमारा नॉर्मल लॉस और क्या लिखते थे हम अबनॉर्मल लॉस मैं बस बातें याद दिला रहा हूँ वाई क्या लिखते थे जो next process में जा रहा है वाई में क्या लिखते थे closing stock भी लिख दिया करते थे हाला कि इसके लिए अलग से stock account भी बनाना सीखा तरही है और इस तरीके से हमारा done हो जाये करता था अब ये काम हमारे लिए process account बनाना इतना आसान था ना पहले क्योंकि इसका value हमें given होता था कि कितना होगा हमें abnormal का value given होता था या नहीं तो निकाल पाते थे हम next process में जो जाएगा इसका value हम balancing figure निकाल लिया करते थे ठीक है न opening stock का क्या होगा ये value given होता था अब ये value नहीं देगा देगा सही इसका value लेकिन इससे और आपको filter करके आगे निकालना पड़ेगा उसका जरीया देगा अगर मैं बात करूँ चीजों को ध्यान से सुनना एक होगा opening stock sir opening stock का मतलब क्या होता है जो पुराना stock है ना अब opening stock यानि कोई भी stock बनेगा कुछ भी बनेगा माल लेता है मैं यह pen बना रहा हूँ आपके साथ यह pen भी बनाऊँगा तो इसमें material भी लगा है लेबर भी लगा है और overhead भी लगा है तीनों चीज़े है तो sir कोई भी stock होगा कोई भी चीज बनेगा तो उसमें क्या क्या लगने वाला है माटीरियल लेबर एंड ओवर हैट मैंने यह यह वर्ड नहीं लिखा ओपनिंग फिनिस स्टॉक सिर्फ लिखा ओपनिंग स्टॉक और opening stock में ऐसा हो सकता है probability कि जो हमें opening दिया हो वो finish गोड़ सकती हो अगर हमें opening stock वो finish दे रहा है तो तयार माल है बस इसको बेचने की दे रही है है ना इसको बस बेचना है लेकिन opening stock जो मिला है वो आदा कच्चा है मतलब सही से बनानी और end हो गया हमारा साल और उसे हमने opening में डाल दिया जिसे मकान होता है एक जो final मकान बन के तयार होता है वो finish है और हर साल roll over होता है तो एक opening stock भी अगर देखा जाए तो कुछ labor अभी नहीं लगा यह नहीं लगा तो हमेशा याद रखना कोई भी हो material तो हमेशा 100% लग जाता है जब हमारा कोई stock आधा कच्चा आधा पक्का देखो पक्का हुआ तो सब कुछ 100% लग दिया लेकिन आधा कच्चा आधा पक्का हुआ ना कोई समान तो उसमें material हमेशा 100% लग जाता है अब लेबर उसमें लगना बाकी है भाई कुछ लेबर लग गया आटा गूतने तक का लेबर लग गया उसका पकाने वाला लेबर नहीं लगा लेकिन कुछ लग भी गया होगा मान लेते हैं दस रोटी बन गई है तो यह जो होता है ना यह depend करता है कि आपका कितने percent completion हुआ है उसका percentage लगेगा हमेशा यानि सर opening stock हो सकता है आपका कि पूरा तयार मिले आपको और हो सकता है कि इसके अंदर आधा कच्चा आधा पका पहले जो opening stock देता था ना हमें इतना दिमागी नहीं लगाना पड़ता था कि इसमें material कितना है लेबर कितना है और सर दिमागी नहीं लगाते थे रियल में ये प्रिपेर होता है हमारा तो सर अगर मैं बोलू कि ओपनिंग स्टॉक में 100% मटीरियल लग गया है तो बताईए अब मैं ये ओपनिंग स्टॉक पिछला है मान लो 2010 है अब हम आगे कहां पे 2000 अब बताओ मुझे और ओपनिंग स्टॉक को तैयार करने में मटीरियल कितना लगेगा जीरो है कि नहीं क्योंकि पहले ही लगा दिया भाई तुमने मैंने बोला ये 70% लग चुका है तो मुझे 2011 में ओपनिंग स्टॉक को सुधार के पूरा लिखूँगा ना भाई मैं तो तो ओपनिंग स्टॉक में अब लेबर कितना लगाऊं एड़ ओवर हेड कितना लगाऊं अगर मैं बोलता हूँ ये 40 है तो पहले आपको थोड़ी थोड़ी concept डेबलब कर रहा हूँ इसमें कुछ सीख नहीं रहे बस समस्ते जाना है आपको बस यानि सर ऐसा भी possible हो सकता है सवाल में ओपनिंग स्टॉक जो देगा वो आधा कच्छा आधा पक्का दे या फिर पूरा पक्का ही दे दे पूरा पक्का का मतलब फिनिस दे दे पूरा और आधा कच्छा मतलब कुछ पार्ट लग गया और कुछ नहीं लगा इस तरीके से भी चल सकता है चलिए सर अब ओपनिंग स्टॉक की कहानी मटीरियल लेबर इसका तो रेट आपको गीवन होगा यानि यहां थोड़ा दिमाग लगाने पड़ेगा नॉर्मल लॉस एबनॉर्मल लॉस ये भी गीवन होगा लेकिन सर जब हमारा नॉर्मल या एबनॉर्मल लॉस होगा न या तो एबनॉर्मल लॉस हो या नॉर्मल लॉस हो इसके अंदर भी तीन चीजों को मिला के लॉस होगा सर क्या अब हमें न थोड़ा देफ्ट में पढ़ेंगे in depth details discussion करेंगे पहले तो उपर उपर से देखा के abnormal loss इतने रुपेख हो गया बात खतम अब हम ये भी बताएंगे कि abnormal loss में material कितना नुकसान हुआ labor कितना नुकसान हुआ overhead कितना नुकसान हुआ ये सारी बाते हम इसके अंदर देखने वाले तो sir labor, overhead और material ये सारी बाते हम देखेंगे इसके बाद हमारा क्या है next process next process में जब जाएगा तो always याद रखना जब आपको इस अमान बेचोगे तो हमेंसा full तयार होग करके बेचोगे next process का मतलब माल तयार होगा तभी तो next में भीज़ेंगे और next process में मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि जो हम next process में भीज़ेंगे जो हम next process में भीज़ेंगे इसमें material कितना लगा होगा labor, overhead तो जवाब होगा sir material लग गया होगा labor लग गया होगा और overhead भी लगा होगा तो next process बोलो या complete unit बोलो ठीक है same closing stock में भी ऐसा probability है जब opening stock का आधा कच्चा आधा पक्का हो सकता है तो closing का भी तो आधा कच्चा और पक्का हो सकता है तो यहाँ पे भी तो हमें सबसे majorly सबसे पहले तो यह define करना होगा कि भया कितने kilo समान यानि कितना unit समान opening में लगा और कितना closing में लगा कितना समान opening है और कितना closing है समझ रहे बात मैं क्या बोल रहा हूँ यानि अब हमें अगर opening stock का यहाँ पे बनाने यही account है भाईसा finally question बोलेगा यह account बना लेकिन अब हमें यह तै करेंगे कि भी या इसका value कितना होगा इसका value निकालने के लिए आपको material वाला value लेना पड़ेगा जैसे मैं बोलू कि भाईया opening stock में मैं example ले रहा हूँ opening stock में 5 kilo समान लगा और 2 रुपे के हिसाब से labor लगा मतलब labor लगा हमारा कितना 5 kilo समान पे और यह लगा 1 रुपे के हिसाब से और यह भी 5 kilo समान पे 1 रुपे के हिसाब से तो भाईया यह तो होगे हमारा 10 रुपे और यह 5 रुपे और यह 5 रुपे अब जाके मैंने decide कर पाया कि opening stock कितना लिखेंगे जो कि यहां हम 20 लिखेंगे लेकिन पहले ऐसे कहानी नहीं थी पहले क्या था? कि आपको totally देता था है ना? तो अब हमें यह components निकालना पड़ेगा यानि सर हमें opening stock भी निकालना पड़ेगा closing stock तो इसके लिए हम एक format follow करेंगे यानि equivalent unit बना लेगे कि कितना unit कितने कितने part labor के लगे कितने part material के लगे वो एक statement बनाएंगे उसके बाद हर unit का कितना rate पड़ेगा वो भी बनाएंगे उसके बाद हर unit का total cost क्या होगा वो भी बनाएंगे तो हमारा चल रहा है कि आप process account बिलकुल new है पीछे से बस ये account बनाना होता है ज़्यादा कुछ लेना देना रहता नहीं है तो हम process में भी क्या सीख रहे है work in progress concept सर work in progress में दो method है इसके अंदर very popular और दोनों में से कोई भी examiner बोल देता है कि इस method से करके दिखाओ और examiner अगर नहीं बोलता कि इस method से करके दिखाओ तब तो आप अपनी मर्जी से कर सकते हो तो आप अपनी मर्जी से कर सकते हो सर जैसे एक है हमारा फीफो सर यह फीफो तो उसका ही सुना सुना सा है material के अंदर एक है हमारा weighted average weighted average जिसको WA बोल दूँआ सर ऐसा मस समझना दिमाग में ऐसा कहानी picture बिल्कुल भी नहीं बनाना कि वही फिर इतने सारे column वालम कुछ नहीं वैसा फीफो और weighted average यह decide करता है कि हमारा unit को next process पे भेजने का क्या process रहेगा बस हमारे next unit को भेजने का क्या process रहेगा बस इससे ज़्यादा कुछ decide नहीं करेगा समझे बात तो हम आज ना सबसे पहले यह वाला पूरा करेगा फिर अगले class में यह वाला कर लिया तो यह वाला चुटकियों का काम नहीं बस एक point इसको सीखने के लिए एक working note करना पड़ेगा सर और इस question में मजे की बात है आपसे कभी भी दो process तीन process नहीं बनवाएगा एक बात सिर्फ एक ही process बना दो काफी है वो लेगा भीया पहले आप बना दो मुझे उसने बोला आप बना के दिखा दो process एकाउंट बस यही बनाना है process एकाउंट लेकिन सर process एकाउंट के बनाने के लिए आपको बनाना पड़ेगा working note और इसमें सबसे main working note ही है सर working note के अंदर क्या बनाना पड़ेगा working note के अंदर तीन बातों का खयाल रखना है आपने मैं अलग से लिख रहा हूं तो इसका मतलब बहुत important है कई बार examiner बोलता है अब आपकाउंट ऊकाउंट छोड़ो working note बना के दिखा दो बात खतम पंदर नंबर पूरे दे देने हो इसमें बनाना पड़ेगा एक कितने unit बन रहे हैं यानि equivalent unit equivalent unit production कितना हुआ statement एक तो ये बनाना पड़ेगा सर बड़ा आसान है बड़ा simple सी बाता भी सीख लेंगे कोई दिक्कत नहीं है एक बनाना पड़ेगा हमें पर unit cost हर unit के कितनी cost आई cost statement ओके सर और कुछ बनाना है सर बिलकुल एक बनाना है हमें total unit cost मतलब total cost कितनी आई जिसको cost apportsment भी बोला जाता है ये बनाए अगर WIPO का उसमें भी यही बनेगा यानि इसमें देखा जाए तो process account अगर मैं ए process account बुलाना है बोलू तो आप तो चार मतलब एक column खीज़ दोगे चार line खीज़ दोगे unit input output सब कुछ कर दोगे ये तो आता ही आपको अगर मैं working note सिखा दूँ आपको तो ये तो वैसे ही हो जाना है तो आज सबसे main क्या सीखना पड़ेगा हमें इसका working note और working note में भी क्या सीखेंगे equivalent unit production एक एकर के बारी बारी सीखेंगे ये बस थोड़ा सा सीख जाओ ये सब तो बस मानके चलो एक calculation है जर्नल sir equivalent cost production सीखते हैं पहले इसका एक specific मैं format बना देता हूँ जो कि आपके लिए थोड़ा सा easy रहने वाला है और मैं format को बनाने से अच्छा है मैं पूरा question ही कर लूँ आई खेर इतना बड़ा नहीं बनता ही है एक basically कितने चीजें होती है तीन चीजें होती है न लेवर overhead material इसके बाद चेक करेंगे कितना output निकला फिर particular फिर कितना input निकला यह इतना ज्यादा मैं complicated इसलिए करना थोड़ा असान पड़ता है थोड़ा अच्छे सजागे करके देंगे इस गमना थो उपर लिखेंगे equivalent production सर यहाँ पर डालेंगे input यह होगा पर्टिकुलर क्या क्या डाला यह होगा output कितना माल बनाया यह होगा material यह होगा labor और यह होगा और सर अब इसके अंदर हम यह देखेंगे के कितने unit material के बने और कितने percentage बने कितने unit labor के लगे और कितने percentage कितने unit overhead के हिसाब से और कितने percentage यह फर्ट हम एक एक करके column को पहले समझ लेते हैं input input के अंदर आप क्या लगा सकते हो input की बात करें तो दो ही चीज़े input हो सकती है एक तो opening stock लगाओगे एक लगाओगे जो आप introduce कर रहे हो दो ही चीज़े input लग सकते हैं एक तो पुराने वाला माल और एक आपने और लाके material लाग दिया है यह input हो जाएगा और इस दोनों को अगर जोड़ दे मालो मैं बोलता हूँ यह 500 unit और यह मैंने बोला 1000 लगाया तो दोनों को जोड़ दे तो इससे बोला जाता है total input total input जैसे suppose कितना होगा total input अगर मैं बोलू ना normal loss इस पर निकलेगा total input अगर बोलता है कि in normal loss 5% तो अब इस पर निकालोगे बोलता है कि introduce का 5% है तो इस पे निकालो गए कुछ नहीं बोला हो तो total पे निकालना है और introduce बोला हो तो इस पे निकालना है यह junction देगे चलते हैं आपको लेकिन इस सवाल के अंदर ना normal loss के साथ साथ आपको पता है क्या देगा, scrap देगा scrap unit सर, scrap unit का मतलब क्या होता है scrap unit का मतलब होता है total unit सर, यानि scrap unit का मतलब, total unit का मतलब क्या है, normal loss प्लस abnormal loss अगर मैं कहूं के मेरा scrap unit 200 है और normal loss 10% है तो मुझे कौन बच्चा यहाँ पे abnormal loss बता सकता है abnormal loss बताईए abnormal loss पूछ रहा हूँ तो सर, live class वाले बच्चों ने तो कुछ ने जवाब भी दे दिया सर, यह 200 तो total है ना अब इसके अंदर से normal loss तो आप निकाली सकते हो 150 है तो abnormal भी निकाली लोगे अब तो अब तो कहानी असान है यह हमेशा हम मान के चलते हैं क्योंकि यह ना costing का ही पार्ट होता है यह हमको ही customer bear करता है, इसको हमेशा percentage completion में 0 मानना है इसको हमेशा percentage completion में 0 मानना है किसको सर, normal loss को 50, 50, 50, बागे बच्चे भी जवाब दो गुनगुन आपका 180 गलत था यह 50 था है, ठीक है अब सर, abnormal loss कितना 50 unit हुआ है अगर आपका, तो abnormal loss में कितना material लगा कितना labor लगा और कितना इन सभी का percentage आपको given होगा मैं question किस हिसाब से build up किया जाता है उस सब बताऊं यानि सर opening stock का आपको percentage given भी हो सकता है और नहीं भी अगर बोलता है opening stock पूरा तयार है तो percentage का क्या करना है sum में यहाँ unit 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 हागा अगर मैंने बोला abnormal loss scrap इतना है normal तो आपको normal loss का percentage ना जानना है और ना ही कोई मतलब रखता है हमें किसका लेंगे सरिफ abnormal को ठीक है ना मैं इसी format को करने से बहतर है कि मैं एक सवाल आपके सामने रखूँ इस सवाल के हिसाब से इसको fill कर ले तो मेरा सवाल भी हो जाएगा और format भी समझ में आ जाएगा है ना main चीज़े एक बार फिर देख लेते हैं सर इस सवाल के अंदर क्या के हमें पता करना पड़ेगा पांच चार पांच चीज़े नमबर वन आपको एक opening stock लेना है जिसका आपको percentage गीवन हो भी सकता है और नहीं भी नमबर दो आपका होगा finished goods यानि एक introduce कितना किया है यानि इसको हम input बोलेंगे नमबर तीन पे होगा आपका के आपने कितना complete किया है तो जो complete करोगे ना always कितने percent होगा ये और ये हमेशा आपको कितने unit complete किया इसे find करना होगा सर्थ समझा नहीं समझा नहीं कैसे find करना होगा एक्जामबल मेरा opening stock है 400 मैंने input डाला 1600 टोटल स्क्रैप है टोटल स्क्रैप है 250 नॉर्मल लॉस है 10% closing stock है 300 unit मुझे जवाब चाहिए के next process में कितना जाएगा यानि complete कितना किया अपने दो सवाल है मेरे यहां पर नेक्स प्रोसेस में क्या जाएगा पहले सवाल नेक्स प्रोसेस में क्या जाएगा देखते हैं सबसे fast कौन सा बच्चा गुन-गुन सर यह वो गलती लिख दिया था ओके बास पचास माल तयार किया है सैयार माल सिंपल पूछ रहा हूँ चलिए एक बार देखें करके लगता है मुस्किल कोश्चन पूछ लिया मैंने देखिए सर देखिए देखो ओपनिंग स्टॉक कितना सा सा चार सो और इंपुट आपने डाल दिया कितना इसका मतलब आप 2000 यूनिट बेचने के लिए लाइक हो आप 2000 यूनिट बेच सकते हो लेकिन उसने का भया 200 यूनिट तो स्क्राप ही चले गए मैंने बोला ओ हो 200 यूनिट चले गए तो इसका मतलब आप 1750 यूनिट बेच सकते हो समझ रहे हो ना आपने बोला स्थर बच गए 300 अच्छा 300 बच गया तो माइनस क्लोजिंग स्टॉक भी 300 बच गए तो इसका मतलब आप कितने यूनिट बेच सकते हो तो यानि 1450 यूनिट आप लेके जा सकते हो next process में देखो समझ में आए नहीं है बिल्कुल साधारन भासा में कि भाईया शुरू में मेरे पास इतना था इतने डाले तो 1400 और 1600 और 2000 हो गए और आपने बताए 2500 तो बरबादी हो गए तो हटा दो इसको तो 1750 और आप बोल रहें बच्च भी गए तो भाईया माइनस कर दो तो 1450 आपके next process में जाने को तयार था सक्षम का सोनल का खुश्बू का पिंकी का दिया का इन सभी बच्चों का सही जवाब आ गया था समझ मैं अब मेरे दूसरा कोश्चन है कि भाईया जो next process में आपने भेजा है वो तो बड़े आराम से आपने बता दिया कि 1450 सल अगड़े process में जाएगा मेरा सवाल है कि ताजा माल कितना है और पुराना माल कितना है हमारा method कोन सा चल रहा है FIFO का मतलब जो भी हम आगे issue करते हैं पुराना प्लस में अगर पुराने से नहीं भर पाई हो पारी तो नया जोड के कर देते हैं यही होता है जैसे FIFO का मतलब क्या है आपके पास 200 unit है और 300 unit है मैंने बोला भया आप एक काम करो साड़े 400 unit भेज दो तो 200 ये वाला भेजोगे और 200 इसमें से भेजोगे इसी तरीके से तो आप 450 unit भेजोगे जो material में सीखा है आपने तो अब अगले process में 1450 भेज रहे हो तो जरूरी थोड़ी है सारा ताजा बना हुआ हो तो कौन-कौन सा होगा इसके अंदर दो चीजे हो होंगी एक opening stock और एक new जो new बनाया है आपने मेहनत करके इस साल तो opening का तो भीया 400 है और जो new बनाया है वो कितना है अब इसी को मैं इसमें भर के दिखा हूँ आपको सार input लगा opening stock लगा 400 और आपने input मतलब introduce किया है introduce किया 1600 सार total हो गए हमारे कितने सार 2000 इसके बाद अब इसमें से हम क्या क्या है देखतें opening stock सार यहां पे भी आ जाएगा सेम opening stock में unit कितने थे सर कितने unit थे 400 थे अब इसका मैंने percentage और percentage कुछ नहीं दिया मैंने बूरा तयार माल आया तो भाईया opening में तो कोई महनती नहीं लगा वो तो बनके ही आया रेट पता होगा इसके बाद हमने complete कितने किये एक हजार पचास नहीं यहां पे तो आएगा opening में opening में कितना आएगा यह अरे output में गलत लिख दिया मैंने एक मिनट थोड़ा सा नहीं column इदर उदर हो गया यह इदर नहीं लिखके यह तो output में तो unit आता है ना मैं इसलिए थोड़ा सा इदर लिख दिया चलिए opening के कितने लगे थे सर चार सो अब आपने complete कितने किये सर एक हजार पचास complete किये closing stock कितने है सर 300 normal loss कितने है सर 10% that is 200 abnormal loss कितने है सर पचास तो आप देखो ना total करके आपका यही आ जाएगा अब बच्चे यह पूछेंगे कि सर complete में 1050 किया से लिखा क्यूंकि आपने बताया था कि total 1450 है तो मैंने opening अलग कर दिया यह तो यह total एक तरीके से next process में गया समझ में आरे है बता आपको यहां तक किसी बच्चे को कोई doubt है तो बताईए यहां तक समझ में आ रहा है तो हम क्या करें अरे बच्चे कर लिया जाए यह तो पूरा हटता जा रहे है हम मिटाई लेते हैं यहां पर बताया opening stock plus complete 400 और 1000 पचाश चलिए एक सवाल आपके सामने मैं देने जा रहा हूं और वह विद परसंटेज के साथ होगा अगर मैं opening stock का परसंटेज बोलू कि opening stock का यह परसंटेज है तो इसका मतलब अभी लास में सिखा था के सर ओपनिंग स्टॉक परसंटेज अगर दे रहा है तो वह complete वारा दे रहा है हम यहां पर माल बनाने जा रहे हैं तो हमें कौन सा लेना है जो complete नहीं हुआ है तर नॉर्मल लॉस टोटल इंपुट पे होगा बिल्कुल नॉर्मल लॉस ना टोटल इंपुट पे लेंगे अगर सवाल नहीं कहता और सवाल कह दे तो वहीं लेंगे भाई फिर तो कोई समस्क्या ही नहीं है झाल